सो हेलो एवरीवन, आप सबका एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel PS trading zone पर। सो गाइस, आज मैं आप लोग के साथ अपनी FINNIFTY BTST expiry strategy को फिर से बैक टेस्ट करके दिखाने वाला हूं कि लास्ट वीक इस स्ट्रेटेजी ने हमें किस तरीके का रिटर्न जनरेट कर कर दिया था। एंड अगर अभी तक आप में से किसी ने भी हमारी फिन निफ्टी वाली स्ट्रेटेजी नहीं देखी तो सबसे पहले उसको चेकआउट कर लीजिए, ताकि आपको ज़्यादा अच्छे से अंडरस्टैंड हो पाएगा कि इसमें क्या-क्या एडजस्टमेंट करने और इस स्ट्रेटेजी को किस तरीके से प्ले आउट करना है। तो उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप लोग वहां से जाकर पहले उस वीडियो को देख लीजिए। सो आज के वीडियो में हम लोग देखेंगे कि इस स्ट्रेटजी को किस तरीके से बनाना है, हमारा स्टॉप लॉस क्या होगा, इस स्ट्रेटजी को किस तरीके से मैनेज करना है, जो 12 बजे हम लोग एडजस्टमेंट करते हैं वो किस तरीके से करना है, ये सारी चीजें आज हम लोग देखने वाले हैं आज के वीडियो में। सो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मेरी आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप में से कोई भी इस चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि आगे आने वाले वीडियोस का भी बेनिफिट आप लोग उठा सके। एंड अगर किसी ने हमारा फ्री टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया तो वो भी ज्वाइन कर ले, उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहां पर मैं अपने पर्सनल ओपिनियन और अपने पर्सनल ट्रेड्स भी शेयर करता रहता हूँ। एंड अगर आप में से कोई भी इंटरेस्टेड है हमारे साथ लाइव मार्केट में ट्रेडिंग करने के लिए, जिस तरीके का रिटर्न हम लोग खुद जनरेट कर रहे हैं वैसा रिटर्न कमाने के लिए, तो वो हमें व्हाट्सएप पर डीएम कर सकता है, वहां पर हम लोग डिस्कस करके अपनी ट्रेडिंग जर्नी भी स्टार्ट कर सकते हैं। तो चलिए अब बढ़ते हैं स्ट्रेटेजी की तरफ। स्ट्रेटेजी को समझने से पहले हम लोग इस स्ट्रेटेजी के कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। ये जो हमारी स्ट्रेटेजी है वो है FINNIFTY BTST expiry strategy. जिन लोगों ने पहले स्ट्रेटेजी देख रखी है उन लोगों को पता होगा, ठीक है। इस स्ट्रेटेजी में हमारा इंस्ट्रूमेंट क्या होगा, तो इंस्ट्रूमेंट होगा हमारा फिन निफ्टी, यानी कि इस स्ट्रेटेजी को हम लोग फिन निफ्टी में करने वाले हैं, ठीक है। इस स्ट्रेटेजी को बनाने के लिए जो मार्जिन लगने वाला है हमारा, यानी कि इस स्ट्रेटेजी में जो मार्जिन होगा हमारा वो होगा टू लाख सेवेंटी थाउजेंड के आसपास का मार्जिन आप लोग को लगने वाला है। इस स्ट्रेटेजी में हमें एंट्री कब करनी है, तो वो एंट्री करनी है हमें मंडे को three twenty five P M, यानी कि मंडे को जब बिल्कुल मार्केट ऑफ होने वाला होगा तब हम लोग अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे। क्योंकि ये बीटीएसटी स्ट्रेटेजी है इसलिए हम लोग मंडे को बनाएंगे और ट्यूसडे को कट कर देंगे और हमारा इंडेक्स क्या होगा, फिन निफ्टी, ठीक है। इस स्ट्रेटेजी में हमें एग्जिट कब करना है, तो एग्जिट करना है हमें एक्सपायरी डे पे। यहाँ पर इवेंट डे लिखा हुआ है, गलत लिखा हुआ है, हमें एग्जिट करना है एक्सपायरी डे, यानी कि जिस भी इंडेक्स की जिस दिन भी एक्सपायरी होगी उस दिन हमें एग्जिट करना है, ठीक है। तो यहाँ पर थोड़ा करेक्शन है, यह एक्सपायरी डे होगा, ठीक है। स्टॉप लॉस क्या होगा हमारे स्ट्रेटेजी में, वो होगा half percent of our capital, यानी कि अपने कैपिटल का हम लोग हाफ परसेंट यूज करेंगे stop loss. For an example हमारा 3 लाख रुपए का कैपिटल लगा तो हम लोग अपना स्टॉप लॉस रखेंगे फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज का, ठीक है। टारगेट क्या होने वाला है हमारा इस स्ट्रेटेजी को यूज करके, तो हम लोग टारगेट करेंगे three to five percent earn करने का, यानी कि कोशिश करेंगे इस टाइप की स्ट्रेटेजीज बना के ओवरऑल मंथ में थ्री टू फाइव परसेंट का रिटर्न जनरेट कर सके। अगर किसी को थ्री टू फाइव परसेंट का रिटर्न कम लगता है तो वो एक बार डिस्क्रिप्शन चेक कर सकता है, वहां पर मैंने थ्री टू फाइव परसेंट की कंपाउंडिंग शो करी है, तो आप लोग को ज्यादा अच्छे से अंडरस्टैंड हो पाएगा कि थ्री टू फाइव परसेंट का रिटर्न भी बहुत अच्छा होता है, ठीक है। ठीक है, तो आप चलते हैं स्टॉक मार्केट में और देखते हैं कि इस स्ट्रेटेजी को किस तरीके से बनाना है। ठीक है, तो मैं अपने स्टॉक मार्केट के प्लेटफॉर्म पे आ गया हूँ। अब किसी भी स्ट्रेटेजी को बैक टेस्ट करने के लिए आप लोगों को क्या करना है, यहाँ पर जहाँ पर बैंक निफ्टी लिखा है लेफ्ट साइड पे, यहाँ पर आपको अपना इंडेक्स सेलेक्ट करना है। आज हम लोग फिन निफ्टी में कर रहे हैं तो अपन ने फिन निफ्टी सेलेक्ट कर लिया, ठीक है।
ट्रेड कब एग्जीक्यूट करते हैं हम लोग? मंडे को, यानी कि 19 को हमारी एक्सपायरी है फिन निफ्टी की, तो 18 तारीख जब मंडे है उस दिन हम लोग कितने बजे ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे? तीन बज के पंद्रह मिनट, तीन बज के पच्चीस मिनट, जब बिल्कुल एंड होने वाला होगा मार्केट, ठीक है। अब आपको ट्रेड एग्जीक्यूट करते समय क्या-क्या चीजों का ध्यान रखना है। आप जब भी ट्रेड को एग्जीक्यूट करें वहां पर आपको अपना स्पॉट प्राइस देखना है। यहाँ पर स्पॉट प्राइस क्या चल रहा है? 21,450 के आसपास हमारा एटीएम प्राइस चल रहा है। तो मैं क्या करूंगा, दोनों ही कॉल और पुट बाय कर लूंगा एटीएम प्राइसेस के। Now now मैं देखूंगा कि मैंने कितने प्रीमियम पे बाय किया। फॉर एग्जांपल मैंने पुट साइड पे इसको सेवेंटी रुपीज के आसपास बाय किया है, तो मैं ऐसे तीन लॉट बेचूंगा जिसका ओवरऑल प्रीमियम सेवेंटी रुपीज के आसपास हो। तो यहाँ पर मैं twenty one thousand three hundred rupees का बेच देता हूँ तीन लॉट, और सेम चीज यहाँ पर भी मैं कर देता हूँ कॉल साइड पे कितने कितने लॉट करूंगा मैं, तीन तीन लॉट। तो मेरी स्ट्रेटेजी बनकर यहाँ पर रेडी हो जाएगी। जो हम लोग पहले स्ट्रेटेजी बना रहे थे ये सेम स्ट्रेटेजी बनकर रेडी हो गई, ठीक है। लेकिन यहाँ पर एक दिक्कत आ रही है हमें कि यहाँ पर एक नीचे विक दिख रही है हमें यहाँ पर डाउन साइड पे। अगर मार्केट यहाँ पर क्लोज होता है तो हमें ट्वेल्व हंड्रेड रुपीज का लॉस हो सकता है। नाउ जैसा कि मैंने आप लोग को पहले बताया था कि हम लोग को अपना मार्जिन थ्री लैक्स के अंदर ही अंदर रखना है, तो इसके लिए हम लोग क्या कर सकते हैं, जो हमने सेल करे हैं ना उसको फोर फोर लॉट्स कर सकते हैं and deep out of the money के दो दो कॉल ऑप्शन और पुट ऑप्शन बाय कर सकते हैं। 1.52 रुपीज के आसपास के जो भी प्रीमियम्स होंगे हम लोग उसको बाय कर लेंगे। कितने कितने लॉट, दो दो लॉट। तो अब क्या होगा, यहाँ पर आपका स्ट्रेटजी बनकर रेडी हो जाएगी। आपका जितना भी मार्जिन नीडेड था यानी कि तीन लाख के अंदर बनकर स्ट्रेटजी भी रेडी हो गई आपकी, और जो नीचे विक का डर था जहां पर आपको हजार बारह सौ का नुकसान होता, अब वो सिर्फ थ्री फिफ्टी फोर हंड्रेड rupees के आसपास बना है। तो आप लोग इस तरीके से कुछ मैनेज करके भी अपनी स्ट्रेटजी बना सकते हैं, ठीक है। अब एक बार देख लेते हैं कि हमारा एस्टिमेट मार्जिन कितना लगा, मैक्स प्रॉफिट कितना हो सकता है, प्रोबेबिलिटी है कि नहीं हमारी स्ट्रेटजी में, ये सारी चीजें हम लोग एक बार चेकआउट कर लेते हैं। तो जैसा कि वीडियो के स्टार्टिंग में बताया था कि आपको थ्री लैक्स के अंदर अंदर आपका ट्रेड बन जाएगा 2.7 के आसपास, यहाँ पर 2.6 के आसपास भी आपका ट्रेड बनकर रेडी हो गया है। मैक्स प्रॉफिट कितना हो सकता है यहाँ पर 2%, लेकिन हमारा टारगेट नहीं है ये। अगर हमें हाफ परसेंट एक परसेंट के बीच में भी कभी भी प्रॉफिट मिलेगा तो हम लोग बुक कर सकते हैं। ये डिपेंड करता है आपका रिस्क एपेटाइट कितना है, आप कितनी देर तक स्टेट को होल्ड कर सकते हो, ये चीज इस चीज पर डिपेंड करती है, ठीक है। अगर आपको आधा परसेंट ही कमाना है तो आप आधा परसेंट में बुक कर सकते हो, अदरवाइज आप लोग थ्री पी एम तक भी रुक सकते हो और थ्री पी एम पे जो भी प्रॉफिट एंड लॉस होगा वो ले सकते हो, ठीक है। प्रोबेबिलिटी कितनी है इस ट्रेड में, वो है 72%, यानी कि 72% चांसेस है कि इस ट्रेड में आपको प्रॉफिट ही होगा, ठीक है। तो अब हम लोग सिंपली इसको फिफ्टीन फिफ्टीन मिनट्स करके आगे देखते हैं और देखते हैं कि लास्ट वीक हमें इस स्ट्रेटेजी ने किस तरीके का परफॉर्मेंस करके दिया, ठीक है। अब मैं सिंपली इसको फिफ्टीन मिनट्स आगे कर रहा हूँ। नाउ जैसे ही नेक्स्ट डे मार्केट ओपन हुआ, यहाँ पर आप लोग देख सकते हो आपको ट्वेल्व हंड्रेड फिफ्टी रुपीज का प्रॉफिट हो रहा है। That means आपको आपकी कैपिटल पे हाफ परसेंट का रिटर्न मिल रहा है। Now logically अगर आप लोग देखोगे कि आपने सिर्फ ट्रेड को कैरी किया है सिर्फ हाफ आवर के लिए, यानी कि आपने तीन पंद्रह पे बनाया था, नौ पंद्रह पे सेल कर देंगे, यानी कि आपने आधे घंटे में ही अपना हाफ परसेंट का रिटर्न भी जनरेट कर लिया। नाउ ये आपके ऊपर है कि आप लोग हाफ परसेंट का रिटर्न ही बुक करना चाहते हो या फिर तीन बजे तक रुकना चाहते हो, ये पूरी चीज आप लोगों के ऊपर डिपेंड करती है। लेकिन मैं यहाँ पर आपको सजेस्ट करूंगा कि अगर आपने कोई भी चीज मंडे को बनाई है एंड में और ट्यूसडे को मॉर्निंग में आपको हाफ परसेंट का गेन मिल रहा है तो ये बहुत अच्छा रिटर्न होता है। आप लोग सिंपली इसको बुक करके कोई भी दूसरी स्ट्रेटेजी प्ले कर सकते हो, ठीक है।
अब मैं सिंपली इसको हाफ हाफ आवर आगे करता हूँ और देखते हैं कि 12 बजे हमें जो एडजस्टमेंट करना था वो किस तरीके से हमें करना पड़ा, ठीक। तो यहाँ पर 10 बजे के आसपास आपका प्रॉफिट थोड़ा कम हुआ, ठीक है। 1500 के आसपास प्रॉफिट हो रहा है, ठीक है। साढ़े दस बजे के आसपास आपको चौदह सौ रुपये का प्रॉफिट हो रहा है, ठीक है। ग्यारह, साढ़े ग्यारह, ठीक है। फिफ्टीन मिनट्स और आगे करते हैं। एंड now जब आपको एडजस्टमेंट करना है, यहाँ पर भी आपको हाफ परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है, तो सिंपली क्या कर सकते हो, बारह बजे तक आपने होल्ड किया, पॉइंट फाइव परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है, तो आप लोग चाहो तो इसको भी बुक कर सकते हो। अब एडजस्टमेंट क्या था, एडजस्टमेंट हम लोग तब करते थे जब मार्केट किसी एक साइड की तरफ मूव कर जाती थी, लेकिन यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि आपने जहां पर स्ट्रेटेजी बनाई थी मार्केट बिल्कुल वहीं की वहीं है, कहीं पर भी ऊपर नीचे नहीं गई है। बारह बजे के आसपास आपको मार्केट वहीं का वहीं मिल रहा है, ठीक है। तो आप लोग सिंपली क्या करोगे, यहाँ पर ट्रेड क्लोज कर दोगे। क्यों कर दोगे? क्योंकि अगर मार्केट यहाँ कहीं बंद हो गया, बिल्कुल रेंज बाउंड हो गया, तो आपका जो भी प्रॉफिट था वो लॉस में कन्वर्ट हो जाएगा। भले ही छोटा सा लॉस होगा, लेकिन आपको जो अभी प्रॉफिट आ रहा है वो पूरा का पूरा वाइप आउट हो जाएगा। तो I will suggest कि आप लोग यहाँ पर अपना सिंपली प्रॉफिट बुक कर लो। पॉइंट फाइव परसेंट का प्रॉफिट बीटीएसटी स्ट्रेटेजी में बहुत अच्छा होता है। नाउ मैं आप लोग को एक चीज बता देता हूँ कि आपको एडजस्ट क्या करना था। मान लो कि ये मार्केट जो अभी यहाँ पर है, फॉर एन एग्जाम्पल मान लेते हैं हम लोग, ये थोड़ा सा डाउन साइड की तरफ चला जाता है, तो आप लोग क्या करेंगे, जो आपका अदर लेग होगा उसको क्लोज कर देंगे एंड जो चीज हम लोग स्ट्रेटेजी के स्टार्टिंग में बनाते थे सेम चीज यहाँ पर कॉल साइड पे आप लोग बना देंगे एंड आपका ट्रेड वापस से पूरा का पूरा बैलेंस हो जाएगा। तो ये एक एडजस्टमेंट है, जरूरी नहीं है कि इस एडजस्टमेंट को आपको हमेशा करना है, कभी-कभी करने की जरूरत पड़ सकती है, otherwise max of the time आपको एडजस्टमेंट करने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। आप सिंपली पॉइंट फाइव परसेंट का रिटर्न जनरेट कर सकते हो। बस आप अपना स्टॉप लॉस ध्यान पे रखना, वो कितना है, आपकी कैपिटल का हाफ परसेंट, यानी कि जितना आपका प्रॉफिट हुआ उतना ही आपका स्टॉप लॉस हो सकता है स्टेट में। लेकिन मोस्ट ऑफ द टाइम क्या होता है, मार्केट रेंज बाउंड रहती है, इसलिए ये स्ट्रेटेजी बहुत अच्छा प्रॉफिट जनरेट करके देती है। अगर लास्ट वीक भी हम लोग स्ट्रेटेजी को करते तो लास्ट वीक भी हमें ये स्ट्रेटेजी पॉइंट फाइव परसेंट का रिटर्न जनरेट कर कर दे रही थी, ठीक है। I hope कि आप लोग को स्ट्रेटेजी अच्छे से समझ में आ गई होगी। अगर अभी भी कोई भी डाउट रह रहा है तो आप सिंपली कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो, मैं आपको वहां पर रिप्लाई कर दूंगा जो भी आपके क्वेश्चंस होंगे, ठीक है। एंड लास्ट में मैं आप लोग को एक बार फिर से याद दिलाना चाहूंगा कि अगर आप में से कोई भी इंटरेस्टेड है हमारे साथ लाइव मार्केट में ट्रेडिंग करने के लिए, तो वो हमें व्हाट्सएप पे डीएम कर सकता है, हम लोग वहां पर डिस्कस करके अपनी लाइव मार्केट में ट्रेडिंग जर्नी स्टार्ट कर सकते हैं। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then good bye.